हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो welcome है आप सभी का against the sky supreme की एक और नए एपिसोड में। पिछले एपिसोड ज़रूर से देखते आना, वीडियो को अच्छे से समझने के लिए। साथ ही इस चैनल पर नॉवेल्स भी देखने को मिल जाएंगे तो उनको भी एक बार देख लेना। हाँ तो बस इतना ही कहना था, अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट एपिसोड की स्टार्टिंग में हम तैनियन को मेडिसिन हॉल में देखते हैं, जहाँ की मैनेजर आकर तैनियन से पूछती है कि आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, जिस पर तैनियन कहता है कि मैं यहाँ पर मेडिसिन खरीदने आया हूँ। फिर वो मैनेजर उससे कहती है कि हम तुम्हें हमारे यहाँ के एलिक्सर्स नहीं सेल करेंगे, साथ ही तुम्हारा यहाँ पर welcome भी नहीं किया जाएगा, तो यहाँ से चले जाओ। और वो मैनेजर ये सब कह ही रही होती है कि तभी अचानक से चीफ थैंग की आवाज़ आती है और जहाँ पर वो उससे कहती है कि तैनियन को अंदर आने दो। ये सुनकर वो मैनेजर भी कुछ भी नहीं कर पाती, जिसके बाद फिर तैनियन सीधा अंदर चला जाता है। फिर सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और हम तैनियन को चीफ थैंग के पास देखते हैं। अब तैनियन को वहाँ पर देखकर चीफ थैंग अपने मन में कहने लगती है कि ये यंग एज में बहुत ज़्यादा बहादुर है, इसके पास कमाल की एबिलिटीज है, साथ ही इसने उन सिक्सटीन लाइन आर्ट्स के बारे में भी सीखा है जो कि बहुत टाइम पहले ही खो गए थे। क्या कमाल का पर्सन है। जिसके बाद चीफ थैंग तैनियन को बैठने को बोलती है। वही तैनियन उनसे पूछता है कि मैं नहीं जानता कि चीफ मुझ जैसे जूनियर से क्यों मिलना चाहती थी, जिस पर चीफ थैंग उसे जवाब देते हुए कहती है कि कुछ नहीं, मैं बस जानना चाहती थी कि तुम्हारा मेरिटोरियस लाइनेज कैसा चल रहा है, साथ ही मैं तुमसे कुछ एल्केमी टेक्निक्स को लेकर सवाल पूछना चाहती थी। फिर तैनियन उन्हें बताता है कि फिलहाल के लिए हमारा लाइनेज तो स्टेबल है, लेकिन कुछ टाइम पहले हमारे चीफ और सेकंड एल्डर पर किसी ने बहुत ही खतरनाक हमला कर दिया था, वो दोनों ही बहुत बुरी तरीके से जख्मी हो गए हैं। साथ ही हमारे millions of top quality spiritual stones भी चोरी हो गए, हमारे बहुत सारे डिसाइपल्स भी मारे जा चुके हैं। अब ये सब सुनकर चीफ थैंग तैनियन से पूछती है कि सूबिंग कैसी है, जिस पर तैनियन उन्हें बताता है कि चिंता मत करिए, अब तक तो वो ठीक भी हो चुकी होंगी। फिर चीफ थैंग तैनियन से पूछती है कि क्या तुमने पता लगाया कि आखिर ये सब किसने किया, जिस पर तैनियन कहता है कि नहीं अभी नहीं। जिसके बाद फिर चीफ थैंग मिस बिंग के लिए थोड़ा उदास होते हुए कहती है कि अगर मिस बिंग मेरी जान नहीं बचाती तो मैं कब का मर जाती, साथ ही उन्होंने मुझे तुम्हारा अच्छे से ख्याल रखने को भी कहा था। अब उनकी इस बात को सुनकर तैनियन अपने मन में कहने लगता है कि मैंने इनकी जान बचाई और उन्होंने ये अब तक याद रखा, सच में चीफ थैंग तो बहुत ज्यादा अच्छी है। जिसके बाद फिर चीफ थैंग तैनियन से आगे कहती है कि ये मेरी इनएबिलिटी है कि मैंने तुम्हारा ध्यान नहीं रखा, जिस पर तैनियन उनसे कहता है कि खुद को ब्लेम मत करिए, असल में एल्केमी सेरेमनी में तो मैंने और चीफ गोंगसुन ने आपको मुसीबत में डाल दिया था, साथ ही गोंगसुन यूचन ने तो आपको ह्यूमिलिएट भी किया, लेकिन आप चिंता मत करिए, बहुत जल्द उसको इसका हिसाब देना होगा। जिस पर तभी चीफ थैंग कहती है कि वो यहाँ से चला गया है तो उसके बारे में बात करने की जरूरत नहीं है। जिसके बाद चीफ थैंग आगे कहती है कि शिया मेरी सिस्टर है तो तुम मुझे मेरे नाम से बुला सकते हो। उनकी इस बात को सुनकर तैनियन थोड़ा हैरान हो जाता है और कहता है कि तो फिर तो मुझे शिया को welcome करना होगा। वहीं तभी चीफ थैंग वहीं तभी चीफ थैंग अपने मन में कहने लगती है कि आखिर मैं तैनियन से एल्केमी टेक्निक का वो क्वेश्चन कैसे पूछूं जो कि मैं पूछना चाहती हूँ। जिसके बाद तभी तैनियन उनसे कहने लगता है कि अगर आप मुझसे सिक्सटीन सीरीज एल्केमी टेक्निक के बारे में पूछना चाहती है तो उसके लिए मैं पहले ही माफी मांग रहा हूँ, क्योंकि मैं डिटेल में इसके बारे में आपको कुछ भी नहीं बता सकता, क्योंकि मेरे पास दूसरे जरूरी काम भी है। जिस पर तभी चीफ थैंग तैनियन से कहती है कि तुमने मुझे गलत समझ लिया, सिक्सटीन सीरीज एल्केमी टेक्निक एक लॉस्ट सीक्रेट है, तो मैं ऐसा करने की हिम्मत कैसे कर सकती हूँ। पर तभी हम देखते हैं कि तैनियन ने चीफ थैंग के सामने एक स्क्रोल को बाहर निकाल लिया होता है और उस स्क्रोल को देखकर चीफ थैंग हैरानी के साथ तैनियन से पूछते हैं कि आखिर ये क्या है, जिस पर तैनियन उन्हें बताता है कि ये सिक्सटीन सीरीज एल्केमी टेक्निक और thirty two series alchemy technique है, जिन्हें कि मैंने एक साथ लिख दिया है। ये सुनकर एकदम से चीफ टैंग भी शॉक हो जाती है। फिर तैन्यून में आगे बताता है कि ये सिक्सटीन सीरीज एल्केमी टेक्निक बहुत ज्यादा सिंपल है और आपकी एबिलिटी के हिसाब से आप इसको एक ही बार में सीख जाएंगे। और रही बात thirty two series alchemy technique की, तो अगर आपको कुछ भी समझ ना आए तो आप मुझसे पूछ सकती हैं। अब thirty two series alchemy technique के बारे में सुनकर चीफ टैंग हैरानी के साथ तैन्यून से पूछती है कि ये तो एंशिएंट टाइम में खो गया था, जिस पर तैन्यून उन्हें बताता है कि हाँ ये विलुप्त तो हो गया था, लेकिन दूसरों के लिए मेरी मास्टर बहुत ही ज्यादा माहिर है और उन्होंने ही मुझे ये सब सिखाया है। जिसके बाद हम देखते हैं कि चीफ टैंग तुरंत उन टेक्निक्स को सीखना शुरू कर देती हैं। चीफ टैंग ने कुछ ही टाइम में उन टेक्निक्स को सीख लिया था, जिसके बाद वो तैन्यून का शुक्रिया अदा करते हुए कहती है ये तो बहुत कमाल का है। जिस पर तभी तैन्यून उनसे कहता है कि आप शियाओ की सिस्टर हैं, तो आप मेरे फ्रेंड्स में से ही हुई। फिर तभी चीफ टैंग अपने मन में कहने लगती है कि thirty two series alchemy technique की एडवाइस के लिए मुझे इससे कांटेक्ट बनाए रखना होगा, इससे मुझे तैंगसुन हॉली डायनेस्टी को हराने में बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। जिसके बाद फिर चीफ टैंग तैन्यून से कहती है कि मैंने सुना कि तुम यहाँ पर एलिक्सर्स लेने आए हो, और फिर तैन्यून कहता है कि हाँ बिल्कुल सही सुना, मैं यहाँ पर यंग सोल रिफाइनिंग डिसाइपल्स के लिए सोल रिफाइनिंग पिल लेने आया हूँ, जैसे कि निंग लिंगदान। साथ ही मुझे चीफ के लिए स्टोन फर्नेस सोल पिल भी चाहिए। जिसके बाद चीफ टैंग तैन्यून से पूछती है कि आखिर तुम्हें कितनी पिल्स चाहिए, जिस पर तैन्यून चीफ टैंग से कहता है कि जितनी भी आपके पास है, मैं मेरिटोरियस लाइनेज के डिसाइपल्स के लिए सब प्रिपेयर कर रहा हूँ। इतना सुनकर चीफ टैंग वहाँ से जाने लगती है और कहती है कि मैं अभी आई। फिर हमें कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि चीफ टैंग आ चुकी होती है और वो तैन्यून को एलिक्सर्स देते हुए कहती है कि ये रहे वो सारे एलिक्सर्स जो कि तुम चाहते थे। अब उन पिल्स को लेकर तैन्यून पूछता है कि आखिर ये कितने हैं, जिस पर चीफ टैंग तैन्यून को बताती है कि इसमें सोल रिफाइनिंग पिल्स के एट्टी थाउजेंड बोतल्स हैं और निंगलिंग पिल के वन हंड्रेड थाउजेंड बोतल्स। ये तुम्हारे मेरिटोरियस लाइनेज के डिसाइपल्स के लिए पूरे एक साल तक चलेंगे। अब उनकी बातों को सुनने के बाद तैन्यून कहने लगता है कि इनमें तो मिलियंस ऑफ स्पिरिट स्टोन्स लगे होंगे, जिस पर जिस पर चीफ टैंग कहते हैं कि कोई बात नहीं, इसे रख लो। फिर तैन्यून उनसे कहता है कि कोई चांस ही नहीं, क्योंकि ये सारे एलिक्सर्स यहाँ पर डैनिश डिसाइपल्स को सेल करने के लिए रखे गए हैं, मैं आपको एडवांस में इतना पे करने कैसे दे सकता हूँ। लेकिन तभी चीफ टैंग तैन्यून से कहती है कि तुमने अभी अभी जो मुझे अल्केमी टेक्निक्स दी है वो मेरे लिए किसी प्राइसलेस ट्रेजर से कम नहीं है, उसके सामने ये पिल्स तो कुछ भी नहीं है। अगर तुम इन पिल्स को नहीं लोगे तो इसका मतलब होगा कि तुम मुझे पराया समझते हो। अब उनकी इस बात को सुनकर तैन्यून उनको थैंक यू बोल के उन पिल्स को ले लेता है। जिसके बाद फिर तैन्यून कहता है कि मुझे अब दूसरे काम करने हैं, अब मैं चलता हूँ। उसको जाते हुए देख चीफ टैंग उससे कहते हैं कि तुम केयरफुल रहना क्योंकि तुम्हारे बहुत सारे दुश्मन हैं। जिस पर तभी तैन्यून उनसे कहता है कि आप चिंता मत करिए, मेरा कोई कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता क्योंकि मैं तैन्यू हूँ। फिर वो आगे कहता है कि आप केयरफुल रहना क्योंकि वो बुढ़ा गोंगसु न्यूचन डेफिनेटली एक अच्छा पर्सन नहीं है। तैन्यून वहाँ से जा ही रहा होता है कि तभी वो अचानक से रुकता है और वो फिर से चीफ टैंग के पास आकर पूछता है कि आप शानमैन में बहुत टाइम से रह रही हैं, तो क्या आप ऐसे किसी पर्सन को जानती हैं जिसके लेफ्ट रिस्ट में ऐसा मार्क हो। उस मार्क को देखकर चीफ टैंग कहने लगती है कि लगता है कि मैंने ये कहीं पर तो देखा है। जिसके बाद चीफ टैंग बाहर की तरफ जाते हुए कहने लगती है कि कोई आवाज मत करो। थोड़ा फोकस करने के बाद चीफ।
चीफ एकदम से कहने लगती है कि मुझे लगता है कि गोल्डन फुटेड गार्ड्स है जिनके ऊपर ये मार्क होता है। अब गोल्डन फुट के बारे में सुनकर तैन्यून थोड़ा हैरान था। चीफ तंग तैन्यून को बताती है कि मैंने बहुत टाइम पहले एंशिएंट बुक में पढ़ा था कि एंशिएंट टाइम में तियानफा कॉन्टिनेंट में सिक्स एंशिएंट फैमिलीज हुआ करती थी। वो सारे आज के चारों मेजर हॉली डायनेस्टी से ज्यादा पावरफुल थे। फिर जब तैन्यून कहने लगता है कि क्या कहा एंशिएंट फैमिली, मैंने तो इसके बारे में कभी नहीं सुना। इसके बाद चीफ तंग कहने लगती है कि उस टाइम मैं बहुत ज्यादा यंग थी, इसीलिए मुझे उनमें से सिर्फ तांग डायनेस्टी के जिन क्लैन की मूरोंग फैमिली के बारे में ही याद है, मुझे बाकी की मेजर फैमिलीज के बारे में याद नहीं। रिकॉर्ड्स के मुताबिक जिन ट्राइब बहुत पहले ही डिसअपियर हो गया था। अब ये सुनकर तभी तैनियन उनसे कहता है कि जिन क्लैन तो डिसअपियर हो गया, लेकिन कुछ टाइम पहले उनमें से एक ने ही गॉन पर हमला किया था। अब ये सुनकर एकदम से चीफ तंग हैरान हो जाती है और कहती है कि क्या कहा, अभी तक जिन क्लैन वाले विलुप्त नहीं हुए क्या? अब उनको ऐसे चिल्लाते देखकर तैनियन उनसे कहता है कि क्या हुआ, जिस पर चीफ तंग कहते हैं कि नहीं नहीं कुछ नहीं, बस मुझे जिन क्लैन के लोगों के रिकॉर्ड के बारे में याद आ गया। वो सब खून के प्यासे हैं और वो पागलों की तरह लोगों को खत्म करते हैं। वो जरूर वो तुम्हारे मेरिटोरियस लाइन्स के पीछे पड़े हैं। उनकी बातों को सुनने के बाद तैनियन अपने मन में कहने लगता है कि लगता है कि ये खबर जल्द से जल्द चीफ तक पहुंचानी होगी। फिर चीफ तंग तैनियन से कहते हैं कि तैनियन तुम्हें बहुत ज्यादा संभल कर रहना होगा, जिस पर तैनियन कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ, अभी मुझे कुछ दूसरे काम भी करने हैं तो अब मैं चलता हूँ। इतना कहकर तैनियन वहाँ से जाने लगता है और फिर इसी सीन के साथ हमारा आज का एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। होप करती हूँ कि आपको आज का एपिसोड भी अच्छा लगा होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से करते जाना। बहुत ही जल्द मिलेंगे एक और नई वीडियो में। Bye bye.